Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा। आज हम फिर एक नए वीडियो के साथ आपके सामने आए हैं। तो ये नया वीडियो है क्या, जैसे कि आप हमारे पीछे देख ही रहे हैं कि ये कंप्लीट चैप्टर रिवीजन है। Class 10th Hindi course A की हमारी बुक है kshitij भाग 2, उसका तृतीय अध्याय है हमारा देव के सवैये। हमारी जो बुक है kshitij, ये दो खंडों में विभाजित है, काव्य खंड और गद्य खंड। तो सबसे पहले जब चैप्टर नंबर 1 से शुरू होती है तो ये हमारी काव्य खंड से शुरू होती है, तो वहीं से हमारा ये चैप्टर नंबर 3 है। देव के जो सवैये हम आपको कराने जा रहे हैं, इससे पहले इसका हम डिटेल एक्सप्लेनेशन आपको करा चुके हैं, ncert solution भी करा चुके हैं। तो आज क्या करेंगे भाई, आपके बहुत सारे टेस्ट एग्जाम बहुत कुछ होता रहता है साल भर में, तो उस बीच क्या होता है कि आपको लगता है कि भाई हम समझ तो चुके हैं, एक बार रिवाइज कर लें। तो ये जो वीडियो है ये आपके रिवीजन के लिए ही है। यहाँ पर हम फटाफट जितना भी आपका पूरा टोटल जितने भी आपके इसमें सवैये और कवित्त दिए हुए हैं, यानी कि एक सवैया है दो कवित्त हैं, उनको हम पढ़ेंगे, उसको जल्दी जल्दी से उसकी व्याख्या को देखेंगे, फिर उसके सार को समझेंगे और कुछ क्वेश्चंस देखेंगे जो अभी तक हमने नहीं किए हैं उनको समझेंगे। लेकिन हाँ, एक चीज़, जब भी आप इस तरीके के किसी भी रिवीजन के वीडियो को देखेंगे उससे पहले आपको डिटेल एक्सप्लेनेशन कंप्लीट कर लेना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब तक हम डिटेल में नहीं समझेंगे रिवीजन का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि डिटेल में हमने लाइन बाय लाइन हर एक चीज़ को आपको क्लियरली किया है। यहाँ पर हम फटाफट आपको चीज़ों को समझाएंगे, ठीक है। तो जैसे हम लोग पढ़ते हैं ना, ऐसे आप लोग भी करते हो। जब कोई चीज़ पहली बार पढ़ रहे होते हो तो बहुत ध्यान से हर एक चीज़ को डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ पढ़ते हो। जब रिवाइज करते हो तो भाई हम पढ़ तो चुके हैं, बस एक रिवीजन कर रहे हैं फटाफट, तो वही रिवीजन हम आज आपको करा रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इसको। तो सबसे पहले हम आपका ये सवैये देखेंगे, क्या दिया है। पायनी नुपुर मंजू बजे, कटी किकनी के धुनि की मधुराई, सांवरे अंग लसे पटपीत, हे हुलसाए बनमाल सुहाई। माथे किरीट बड़े धूम चंचल, मंद हसी मुख चंद जुहाई। जय जग मंदिर दीपक सुंदर, श्री ब्रज दूल्हा देव सहाई। तो अब यहाँ पर इस सवैये में देव ने जी ने हमारे क्या किया है, यहाँ पर श्री कृष्ण की सुंदरता का बहुत ही प्यारा वर्णन किया हुआ है। वो क्या कहते हैं कि उनके पैरों में जो पायल बंधी है और कमर पर जो क्या आपको कमरधनी बोलते हैं वो बंधी हुई है, वो जब चलते हैं तो उसकी जो आवाज़ है वो किकनी जिसको बोलते हैं वो बड़ी ही सुंदर, बहुत ही मधुर सुनाई देती है। मतलब कानों में जब वो पड़ती है तो वो बहुत ही मधुर आवाज़ होती है। सांवरे रंग, अब श्री कृष्ण कैसे हैं, सांवरे हैं, और उन्होंने उन्होंने कैसा पहना हुआ है, पीला वस्त्र धारण किया है और गले में फूलों की माला को धारण किया हुआ है।
माथे पे उनके मुकुट है, माथे पे उन्होंने क्या किया है, बहुत ही प्यारा सा मुकुट धारण किया हुआ है और मंद हंसी से मुस्कुरा रहे हैं। जैसे कि पूरा जग, पूरा संसार जो है एक मंदिर है। पूरा संसार कैसा है, मंदिर है, और जो ब्रज है वो एक दीपक के समान है, और वहां पे दूल्हे बने कौन हैं हमारे, श्री कृष्ण। वो इस तरीके से बताया कि मतलब जग को क्या बताया है, एक मंदिर बताया है, उसके अंदर जो दीपक के समान जल रहा है वो है ब्रज, और वहां पर कौन है, दूल्हा बने कौन खड़े हैं, श्री कृष्ण बने खड़े हैं। तो ये था। अब इसके हम सार को समझ लेते हैं फटाफट। देखिए, <clears throat> कवि के अनुसार श्री कृष्ण के पैरों में बजती हुई पायल बहुत ही मधुर ध्वनि पैदा कर रही है। उनकी कमर में बंधी हुई करधनी जब हिलती है तो उससे निकलने वाली किकनी की आवाज भी बड़ी ही सुरीली लगती है। उनके सांवले शरीर पर पीले रंग का वस्त्र बहुत ही जच रहा है। उनके गले में पड़े पुष्पों की माला को देखते ही बनती है। श्री कृष्ण के माथे पर मुकुट और उनके चांद रूपी मुख पर मंद मुस्कान मानो चांदनी के समान फैल रही है। उनकी बड़ी बड़ी आंखें चंचलता से भरी हुई हैं और उनके मुखमंडल पर चार चांद लग रही है। कवि के अनुसार ब्रज यानी कि क्या है, दूल्हे, श्री कृष्ण ब्रज दूल्हे हैं, ब्रज के दूल्हे हैं ना। श्री कृष्ण इस संसार रूपी मंदिर में किसे दिए की भांति प्रज्वलित हो रहे हैं, मतलब ब्रज रूपी दूल्हे हैं जो संसार में एक दिए की भांति प्रज्वलित हो रहे हैं। पूरा जग को क्या बताया, एक मंदिर बताया हुआ है। चलिए नेक्स्ट आते हैं। नेक्स्ट है हमारा कवित्व। डार दुम्ब पलना बिछौना नव पल्लव के, सुमन झिंगुले सौ तय छवि भारी, पवन झुलावे केकी कीर बत बतरावे देव, कोकिला हलावे हुलसावे करतारी, पूरित पराग सो उतारो करे राई नोन, कंजरी नायिका लतान सिर सारी दे, मदन महीप जू को बालक बसंत ताही, प्रातही जगावत गुलाब चटकारी दे। तो ये जो कवित्व है इसमें देव ने वसंत ऋतु की बहुत ही सुंदर वर्णन किया कि वसंत ऋतु में प्रकृति कितनी प्यारी लगती है, इसका इन्होंने पूरी तरीके से मानवीयकरण कर दिया। यानी कि हर एक तुलना जो है वो क्या कर दी, मानव से बता दी कि बसंत जो आ रहा है वो किस तरीके से एक छोटे से बच्चे के समान है। कैसे देखिए, डार दुम्ब पलना बिछावा नव, नव पल्लव के, कि मतलब बसंत आया है तो नौ नए पल्ले नए पत्ता खिलते हैं ना, तो डालों को क्या बता दिया है, झूला बता दिया है, और उनके ऊपर नए पल्लों का यानी कि नए जो पत्ते खिलते हैं उनका बिछौना बिछा हुआ है।
सुमन झिंगुलावे सौ तन छवि भारी, और जो है उन, उनके शरीर को जो है जो सुमन होते, सुमन मतलब फूल जो है हिला, हवा दे रहे हैं, पल्लव की तरह ऐसे से हिला के उनको हवा दे रहे हैं। पवन झुलावे के की कीर बतरावे, और पलंग उन, जो हवा है उनके झूलने को, जब हवा चलती है तो क्या होता है, डालियां हिलती है, पत्ते हिलते हैं ना, तो उनके झूले को झुला रही हैं। और उनसे के की कीर यानी कि कौन है, तोते और पक्षी जो है वो बातें कर रहे हैं। कोकिला हलावे हुलसावे का तारी, और कोकिला यानी कि कोयल जो है वो ताली दे दे के उनको हंसाने की कोशिश कर रही है। जैसे छोटा सा बच्चा होता है ना, यहाँ पे ये जो पालना है, बिछौना है, उनके झूले को हिलाया जा रहा है, तो इसमें बच्चे रूप में जो है ना बसंत बैठा हुआ है। बसंत कौन है यहाँ, बच्चे के रूप में लेटा हुआ है झूले के अंदर। अब उससे बसंत से कौन खेल रहा है, कोकिला खेल रही है, ताली बजा बजा के उस बच्चे को हंसाने की कोशिश कर रही है। पूरित पराग सो उतारो करे राई लून, तो अब क्या है, जो फूलों के पराग होते हैं वो चारों तरफ बिखरे हुए हैं, तो जैसे लग रहा है किसी की नजर उतार कर, राई और नमक की नजर उतार के ऐसे करके बिखरा दी गई है। कंजली नायिका लतान सिर सारी, और जो क्या नाम आपकी जो फूल होते हैं उनकी जो कलियां हैं वो क्या हैं, कमल की जो कलियां हैं वो उन्होंने पत्तों पत्तों रूपी साड़ी, मतलब वो ऐसे करके बंद है ना, तो क्या कह रहे हैं उन्होंने साड़ी पहनी हुई है, ऐसा प्रतीत हो रहा है, पत्तों की साड़ी पहनी है। मदन महीपजू को बालक बसंत ताही, और कुबेर के जो पुत्र हैं उनको बोला जाता है बसंत। क्यों उनको बोला क्या जाता है, बसंत बोलते हैं। तो यहां पर उनको क्या बताया गया है कि जो है उनका पुत्र आया हुआ है, इसलिए पूरी प्रकृति जो है वो बहुत ही पल्लवित हो रही है। सॉरी, कुबेर नहीं, ये कामदेव के पुत्र मदन है, मदन महीप है ना, मदन कामदेव जो राजा हैं उनके पुत्र हैं बसंत, जो यहाँ पर आए हुए हैं और उन्हीं की उन्हीं के लालन पालन में पूरी प्रकृति लगी हुई है। प्रताप जगाई पात ही जगावत गुलाब चटकारी दे, और सुबह सुबह जो है गुलाब जब चटकते हैं तो उसकी आवाज से उनको जगाने की कोशिश की जा रही है। तो क्या है इसका देखिए सार, कवि बसंत को एक नवशिशु के रूप में दिखाया है। उनके अनुसार पेड़ की डालियां बसंत रूपी शिशु के लिए पालने का काम कर रही हैं। वृक्ष की पत्तियां पालने में बिछौने की तरह बिछी हुई हैं। फूलों से लदे हुए गुच्छे बालक के लिए एक ढीले ढाले वस्त्र के रूप में प्रतीत हो रहे हैं। बसंत रूपी बालक के पालने को पवन बीच बीच में आके झुला रही है।
तोता एवं मैना उससे बातें करके उन्हें हंसा रहे हैं, उनका दिल को बहला रहे हैं। कोयल भी आ आकर बसंत रूपी शिशु से बातें करती है तथा तालियां बजा बजाकर उसे प्रसन्न करने की कोशिश कर रही है। पुष्प से लदी हुई लताएं किसी साड़ी की तरह दिख रही हैं, जो ऐसी प्रतीत हो रही हैं कि किसी नायिका ने उसे सिर तक पहना हुआ है। उन पुष्पों के पराग के कण कुछ इस तरह उड़ रहे हैं मानो घर की किसी बड़ी औरत किसी बच्चे की नजर उतार रही हो। कामदेव के बालक बसंत को रोज सुबह गुलाब चुटकी बजाकर जगाता है। यानी कि जब गुला, गुलाब का फूल खिलता है तो उसकी चुटकी की जो आवाज़ होती है वो चुटकी की तरह उन्होंने लिया है कि चुटकी बजा के उन्हें सुबह सुबह उठा रही है। अगला कवित्व है हमारा, फटिक सिलानी सौ सुधाव सुधो मंदिर, उदति दही को सो अधिक अधिक उमरे अमंद, बाहर ते भीतर लय भीति न दिखाएं देव, दूध को सो फेन ले हो आंगन फर फरस बंद, तारा सी तरनी था में थाड़ी झिलमिल होती, मोतिन की ज्योति मिलियो मलिका को मकरंद, आरसी में अंबर में आभा सी उजारी लगे, प्यारी राधिका को प्रतिबंध सो लगत चंद। तो इस कवित्व में देव ने चांदनी रात का वर्णन किया है कि चांदनी जो रात होती है उसमें जो है जब चांदनी, चांद की जो रोशनी होती है जब पृथ्वी पर पड़ती है तो वो किस तरह से दिखाई देती है। तो उन्होंने क्या बताया है कि जो चांद है वो किस तरीके से प्रतीत हो रहा है, एक स्फटिक पत्थर के समान प्रतीत हो रहा है, उसमें से जो सूरज की जो रोशनी है वो परावर्तित होकर सफेद होकर एक सुधा मंदिर, जो इस पर चांद है वो एक सुधा मंदिर के समय है, समान है, और उसमें से वो रोशनी प्रवाहित होकर इस पूरे संसार पे फैल रही है। और कैसा लग रहा है, जैसे लग रहा है कि जो समुद्र है वो कैसा है, दही से भरा हुआ, दही भरा जो समुद्र है, क्योंकि सफेद हो गया है तो जैसे लग रहा है दही है, दही से भरा हुआ समुद्र जो है उफान पर है, और उस पे जो है पिलर खड़े हुए हैं, और इस ये जो पूरा मंदिर है, ये मतलब पूरा जो पृथ्वी है, ये एक मन, ऐसा भवन के समान प्रतीत हो रहा है जिस जो इसके अंदर से पूरा सब कुछ पारदर्शी, हम आर पार देख सकते हैं। दूध को सो फेन ले हो आंगन फर्श बंद, मतलब और जो है आंगन में जो चांदनी बिखर रही है, जैसे लग रहा है फर्श पे दूध का फेन फैला हुआ है, और उस पर तारे जो चमक रहे हैं, तारे जो चमक रहे हैं, तो उसमें ऐसा लग रहा है कि बहुत सारी लड़कियां जो है बहुत तैयार हो हो के आपस में बातें कर रही हैं, मोतियों की तरह, जैसे आपस में आ, तारे जो है वो मोतियों की तरह बिखरे हुए होते हैं, तो ऐसा लग रहा है कि बहुत सारी लड़कियां जो हैं वो बहुत ही तैयार होकर खुश होकर आपस में बातें कर रही हैं।
और ये इतना सुंदर है कि जैसे लग रहा है कि जो राधिका, प्यारी राधिका को प्रतिबिंब सो लगत चंद, और उनकी इस प्यारी सी चांदनी रात में राधा का जो प्रतिबिंब प्रतिबिंब जो उभर के आ रहा है वो बहुत ही मनमोहक लग रहा है। तो इसको देखिए, इसका सार को। प्रस्तुत पंक्तियों में कवि ने चांदनी रात की सुंदरता का वर्णन बड़े ही स्वाभाविक रूप से किया है। रात के समय आकाश में चंद्रमा पूरी तरह से खिला हुआ है और उसकी रोशनी चारों तरफ ऐसी फैली हुई है जैसे किसी पारदर्शी पत्थर से निकलकर सूर्य की किरणें चारों तरफ फैल जाती हैं। क्योंकि भाई देखिए, चांद की अपनी रोशनी तो होती नहीं है, वो सूर्य की ही रोशनी तो हम लोग तक परावर्तित करता है। तो वही उन्होंने चांद को क्या बता दिया, एक पारदर्शी पत्थर जिसमें से रोशनी आकर सफेद हो रही है और इस तरीके से फैल रही है। ये श्वेत रोशनी शिलाएं ऐसी प्रतीत हो रही है मानो उनके खंभों में एक चांदी का महल बना हुआ है। आकाश में चांद की रोशनी इस तरह फैली है मानो दही का समुद्र तेजी से अपने उफान पर हो। ये चांदी का महल पूरी तरह से पारदर्शी है, इसके कोई दीवार नहीं है। आंगन में सफेद रंग के दूध का फेना पूरी ओर फैला हुआ है जिससे तारे इस तरह जगमगा रहे हैं जैसे सखियां सज कर एक दूसरे पर मुस्कुरा रही हों। चारों तरफ फैली इस रोशनी में मोतियों की भी चमक मिल गई है और बेले के फूलों को भी मानो रस मिल गया हो। सफेद रोशनी के कारण पूरा आकाश एक दर्पण की भांति प्रतीत हो रहा है जिसके मध्य में चांद इस तरह जगमगा रहा है मानो सज धज कर राधा अपनी सखियों के बीच खड़ी हो। तो मतलब तारों को क्या बताया था उन्होंने, सखियां बताई थी, और चांद को क्या बताया है, राधिका बताया है कि राधिका जो है, राधिका वो बहुत ही सज धज कर वहां पर खड़ी हूं और बहुत ही सुंदर लग रही हैं। तो यहाँ पर हमारे सवैये और कवित्व हमने आपको समझा दिए। अब इसी पार्ट से रिलेटेड कुछ प्रश्न हैं, उनको समझते हैं। प्रश्न संख्या एक है, श्री कृष्ण के शरीर पर कौन-कौन से आभूषण मधुर मधुर ध्वनि उत्पन्न कर रहे हैं? कौन-कौन से आभूषण बहुत बंधे हुए हैं और जिनमें से बहुत ही सुंदर ध्वनि निकल रही है। तो क्या था? पायल थी, करधनी थी, तो वही है। श्री कृष्ण के शरीर अर्थात पैरों में नुपुर और कमर में बंधी करधनी भी छोटे-छोटे घुंघरू लगे हैं। इन आभूषणों से उन्हें समय, उसी समय मधुर ध्वनि पैदा होती है जब श्री कृष्ण चलते हैं। इन आभूषणों की ध्वनि अत्यंत कर्णप्रिय और मधुर है। मतलब जब वो चलते हैं तो वो जो छुन छुन की जो आवाज होती है वो बहुत ही मधुर प्रतीत होती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्री कृष्ण का शरीर कैसा है, उनका सौंदर्य किस कारण बढ़ गया है? तो उनका शरीर कैसा है? सांवला है और उस पर उन्होंने पीले वस्त्र धारण किए हैं और उसके ऊपर फूलों की माला डाली हुई है, तो इसकी वजह से उनका सौंदर्य बहुत अधिक बढ़ गया है। श्री कृष्ण का शरीर सांवला सलोना है, उस सांवले शरीर पर उन्होंने पीला वस्त्र धारण कर रखा है। उनके गले में पड़ी बनमाला यानी बन फूलों की माला उनके हृदय तक लटक रही है, यहाँ तक लटक रही है। इस पीले वस्त्र और बनमाला के कारण उनका सौंदर्य बढ़ गया है। भाई पीले वस्त्र, उस पर सफेद सफेद फूलों की माला, सांवला रंग, बहुत ही सुंदर प्रतीत हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्री कृष्ण की तुलना किससे की गई है और क्यों? श्री कृष्ण की तुलना किससे की जा रही है और क्यों की जा रही है? तो किससे की गई थी? दूल्हे से, ब्रज के दूल्हे से की गई थी, क्योंकि वो बहुत ही सजे धजे इतने सुंदर से लगे, जैसे दूल्हा बहुत सज धज के आता है ना, तो वो उसी तरीके से लग रहे थे। श्री कृष्ण की तुलना जगरूपी मंदिर में जलते दीपक के समान की गई है। इसका कारण यह है कि जिस तरह मंदिर में जलता दीपक अंधकार को समाप्त कर अपने प्रकाश से आलोकित किए रहता है, उसी प्रकार श्री कृष्ण भी अपने रूप सौंदर्य से संसार को आलोकित किए हुए हैं। तो यहाँ पर आपको एक चीज बताई गई है, जैसे हमने भी बताया कि उन्हें ब्रजरूपी दूल्हे, तो आ, उसमें जो हमारा सवैया था उसमें भी उनको ब्रजरूपी दूल्हे के बारे में बताया गया था। तो आप यहाँ पर ये दोनों ही चीजें, एक तो जो हमने लिखी है और एक जो मैंने बताई है कि ब्रजरूपी दूल्हे के रूप में उनको बताया गया है और दूसरा जगरूपी मंदिर में जलते हुए दीपक के समान भी बताया गया है। तो दोनों चीजें आप यहाँ पर बता सकते हो। किसके समान बताने का मतलब हमारे हमारे सवैये में दोनों बताए गए हैं तो हम दोनों ही यहाँ पर एक्सप्लेन कर देंगे, तो बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होगा कि दोनों में से हम कौन बताएं, क्योंकि ब्रज दूल्हा भी बताया है और दीपक भी बताया है, तो यहाँ पर दोनों ही आप इसको एक्सप्लेन करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्री कृष्ण के मुख की तुलना किससे की गई है और क्यों? क्या कारण है उनके मुख किस चीज से करी गई है और क्यों की गई है? श्री कृष्ण का मुख चंद्रमा के समान सुंदर है। उनके मुख की तुलना चंद्रमा से की गई है। इसका कारण है कि जिस पर चांदनी फैलकर चांद को अधिक सुंदर बना देती है, उसी प्रकार श्री कृष्ण के मुखमंडल पर विराजित हंसी उनके सौंदर्य को बढ़ा देती है। तो कैसे बताया है? उनके मुखमंडल को चांद के समान बताया है और उनकी हंसी को चांदनी के समान बताया है। तो चांद जब आता है और चांदनी भी घेरता है तो वो बहुत ही सुंदर प्रतीत होता है। तो वो जैसे उसी प्रकार जब श्री कृष्ण आए हैं और उनकी मंद मंद मुस्कान जो है वो चांदनी के समान लग रही है। तो यहाँ पर हमने इस जो हमने अभी ये चैप्टर आपका थ्री लेकर आए, इसमें कवित्त और सवैये दोनों ही थे जिनको मैंने पूरी अच्छी तरीके से आपको एक्सप्लेन कर दिया। हमने रिवीजन कराया है, डिटेल एक्सप्लेनेशन नहीं कराया, तो जो पहले डिटेल एक्सप्लेनेशन कराया है उसे आप ज़रूर पढ़ लीजिएगा। तो ध्यान रखिए कि जब भी इस तरीके के हम वन शॉट रिवीजन ला रहे हैं, उनको समझने से पहले डिटेल एक्सप्लेनेशन बहुत ज़रूरी। देखिए मैं बार बार ये चीज़ कह रही हूँ, तभी आपको ठीक से चीज़ें समझ में आएंगी।
तो ये जो One Shot Revision है ना हमारे, ये सिर्फ हिंदी में ही नहीं है, आपके सभी सब्जेक्ट्स के लिए One Shot Revision आ रहे हैं। तो अब इन वन शॉट को हम देखेंगे कैसे, उसके लिए आपको सिंपल क्रोम पे जाना है, magnet brains टाइप करेंगे, आप ऐप के थ्रू भी एंटर हो सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन आप जैसे ही आएंगे Magnet Brains पे तो आपके सामने एक पेज ओपन होगा जहां पर नीचे की साइड में cbse English medium लिखा होगा। जैसे आप इसे क्लिक करोगे आपके सामने यहाँ पे आ जाएगा, देखिए One Shot Revision। आप इस One Shot Revision को जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने वो सभी क्लासेस आ जाएंगे जिनमें One Shot Revision अवेलेबल है। आप देख रहे हो seventh, eighth, ninth, tenth, eleventh, twelfth. तो अब आपको अपनी क्लास देखनी है, आपकी क्लास क्या है, 10th। यहाँ पे वॉच नाउ लिखा है ना, बस आपको ये वॉच नाउ क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे आपके सामने class 10th के One Shot Revision की पूरी प्लेलिस्ट आ जाएगी। देखेंगे आप इसमें ये सभी सब्जेक्ट्स हैं, physics, chemistry, bio, maths, information technology, history, civics, geography, economics, English, English Hindi, Sanskrit, Sanskrit. तो देखिए सभी कुछ दिया है। तो आप कोई भी वीडियो दे सकते हैं। मान लीजिए आप सपोज आपको हिंदी में ही देखना है, तो अब आप क्या करोगे, यहाँ पे Hindi full chapter One Shot Revision आप यहाँ पे क्लिक करोगे। क्लिक करते ही आपके सामने क्या होगा, बुक वाइज आपकी बुक्स है ना कई सारी, तो आपकी बुक्स आ जाएंगी। फिर बुक के बाद ही आपका क्या हो जाएगा, उसमें आगे आप उसको क्लिक करोगे तो आपके चैप्टर्स आ जाएंगे। तो जो भी बुक पढ़नी है, जो भी चैप्टर देखने हैं, उसे आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरीके से वीडियो स्टार्ट हो जाएगा। अब आपको करना क्या, आपको सिर्फ अपना ये वीडियो देखना है, रिवीजन कंप्लीट करना है, क्योंकि भाई एग्जाम आने वाले हैं, टेस्ट होने वाले हैं, तो रिवीजन हो जाएगा हमारा। रिवीजन जैसे ही कंप्लीट आपका हो जाता है तो आप निश्चिंत हो जाइए, क्योंकि कहीं पर भी आपका टेस्ट या एग्जाम हो आप इसे फटाफट दे सकते हैं। हमारा चैनल बहुत कोशिश करता है कि आपकी पढ़ाई में किसी तरह की बाधा ना हो, इसीलिए हमारे चैनल पे आपको 100% फ्री एजुकेशन प्रोवाइड कराई जाती है। इसके लिए हम आपसे कोई भी पेमेंट नहीं लेते हैं। साथ ही यहाँ जितना भी कंटेंट है ये टोटली अरेंज्ड है, यानी कि आप देखेंगे class wise, subject wise, book wise, chapter wise, topic wise हर एक चीज़ टोटली अरेंज है कि एक टॉपिक पढ़ने के बाद दूसरा आपको इधर उधर खोजना नहीं पड़ता। तो इसीलिए हम ये चाहते हैं कि आप हमारे चैनल के साथ बने रहिए। इसे लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching, bye bye.